हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है career live 247 YouTube channel पे। आज है 21 अप्रैल 2020 और आज हम लोग 21 अप्रैल का Current Affairs करेंगे और इससे जो भी रिलेटेड फैक्ट्स होगा वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये वीडियो है जो मॉर्निंग में यूट्यूब पे 4 बजे आता है और फेसबुक पे 6 बजे आता है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस कब मनाया गया है? तो इस दिवस को मनाया गया है 20 अप्रैल को। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। और ये जो संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस है इसको मनाया क्यों जाता है? तो इसको मनाया जाता है दीन कंगी जी को श्रद्धांजलि देने के लिए। उनका क्या नाम है? दीन कंगी जी। और ऐसा माना जाता है कि 5000 साल पहले जो चीनी का लेटर था उसका आविष्कारक इन्हीं को माना जाता है। किनको माना जाता है? दीन कंगी जी को। और उन्हीं को श्रद्धांजलि देने के लिए संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 20 अप्रैल को मनाया जाता है। और जो वर्तमान में अभी संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है एंटोनियो गुटेरस। क्या नाम है? Antonio Guterres. नेक्स्ट है, हाल ही में फेसबुक ने बांग्लादेश में third party fact checking system के लिए किस भारतीय फैक्ट चेकिंग वेबसाइट के साथ साझेदारी की है? तो उसका क्या नाम है? बूम। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। इस third party fact checking system को किसके द्वारा शुरू किया गया है? फेसबुक के द्वारा शुरू किया गया है। और इसके लिए किसके साथ साझेदारी किया गया है? भारतीय फैक्ट चेकिंग वेबसाइट के साथ, जिसका नाम क्या है? बूम है। और इस वेबसाइट को क्यों लॉन्च किया गया है? इस वेबसाइट को लॉन्च करने का मेन पर्पस क्या है? तो इसमें जो मेन पर्पस है इसका वो है जितने भी फेक न्यूज हैं उनको रोकना है। अब हम बात करते हैं फेसबुक की। तो फेसबुक का हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए। कहाँ है? कैलिफोर्निया यूएसए। और फेसबुक के अभी संस्थापक कौन है? उनका नाम है मार्क जुकरबर्ग। क्या नाम है? Mark Zuckerberg. नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोना रोगियों को दस हजार रुपये देने की घोषणा की है? तो उस राज्य सरकार का नाम है मध्य प्रदेश। क्या नाम है? मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। जितने भी कोरोना रोगी हैं उन सबों को मध्य प्रदेश राज्य सरकार दस हजार रुपये देगी। कितना देगी? दस हजार रुपये देगी। अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश के जो अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान। क्या नाम है? शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश के जो अभी वर्तमान में राज्यपाल हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है लालजी टंडन। नेक्स्ट है, हाल ही में ऑस्कर जीतने वाले एनिमेटर फिल्म निर्माता का निधन हो गया है, उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था जीन डीच। क्या नाम था? जीन डीच। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
1960 के दशक में उनकी एक फिल्म आई थी जिनका नाम था मुनरो। क्या नाम था उस फिल्म का? मुनरो। इस फिल्म के लिए एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म की श्रेणी में उन्होंने ऑस्कर पुरस्कार जीता था। और उन्होंने इसके अलावा Tom and Jerry, Popeye the Sailor श्रृंखला में कुछ एपिसोड को भी निर्देशित किए थे। उन्हें 2004 में एनिमेशन में दिए गए आजीवन योगदान के लिए एक पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उस पुरस्कार का क्या नाम था? विंसर एमसी के। क्या नाम था? विंसर एमसी के। नेक्स्ट है, हाल ही में गृह मंत्रालय ने निजी व्यक्तियों को किस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन का उपयोग करने से बचाने के लिए सलाह जारी की है? तो उस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन का नाम है जूम। क्या नाम है? जूम। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। अब ये जूम है क्या? तो जूम ऐप है जो एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप होता है जिसमें एक साथ 100 लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात कर सकते हैं। और इस ऐप के माध्यम से one to one meeting, group calling की सुविधा भी 40 मिनट के लिए अवेलेबल होती है। और इसी जूम एप्लीकेशन का उपयोग करने से बचाने की सलाह दी गई है। किनके द्वारा दिया गया है? गृह मंत्रालय के द्वारा। और वर्तमान में अभी गृह मंत्रालय किनके पास है? अमित शाह के पास है। किनके पास है? अमित शाह के पास है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने टीम मास्क फोर्स बनाई है? तो इस टीम मास्क फोर्स को बनाया गया है बीसीसीआई के द्वारा। किसके द्वारा बनाया गया है? बीसीसीआई के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अभी बीसीसीआई ने भारत के क्रिकेटर के साथ मिलकर सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनने को बढ़ावा देने के लिए और कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने में मदद करने के लिए एक वीडियो बनाया है। इस वीडियो में सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनने के बारे में जागरूक किया जाएगा। इस वीडियो में सभी क्रिकेटर के द्वारा मास्क पहनने के महत्व के बारे में बताते हुए दिखाया गया है। तो इस टीम मास्क फोर्स का गठन किसके द्वारा किया गया है? बीसीसीआई के द्वारा किया गया है। अब हम बात करते हैं बीसीसीआई की। तो बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। और जो बीसीसीआई के अभी वर्तमान में जो अध्यक्ष है उनका क्या नाम है? सौरभ गांगुली। क्या नाम है? सौरभ गांगुली। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व लीवर यकृत दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व लीवर यकृत दिवस मनाया गया है 19 अप्रैल को। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। और ये जो वर्ल्ड लीवर डे है वो उसको मनाया क्यों जाता है? उसको मनाया जाता है मानव शरीर में जो लीवर होता है उसके इम्पोर्टेंस को समझाने के लिए मनाया जाता है और लोगों को इसके प्रति जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। तो विश्व लीवर यकृत दिवस कब मनाया जाता है? 19 अप्रैल को। नेक्स्ट है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन पर प्रश्नों का उत्तर देने के लिए किस राज्य ने फेसबुक के साथ चैटबॉट विकसित किया है? तो इस चैटबॉट को विकसित किया गया है पंजाब राज्य सरकार के द्वारा। किसके द्वारा? पंजाब राज्य सरकार के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
पंजाब राज्य सरकार ने यूजर्स के लिए कोरोना हेल्प डेस्क चैटबॉट को लॉन्च किया है। यूजर्स को इस चैटबॉट पर कोरोना वायरस से जुड़ी सारी जानकारी मिलेगी और ये जो पेज है चैटबॉट पंजाब सरकार के फेसबुक पेज पर उपलब्ध है। कहाँ अवेलेबल है? पंजाब सरकार के फेसबुक पेज पे। अब इस चैटबॉट को लॉन्च किया गया है पंजाब राज्य सरकार के द्वारा। तो वर्तमान में अभी पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? वो है अमरिंदर सिंह। क्या नाम है उनका? अमरिंदर सिंह। और जो यहाँ के अभी वर्तमान गवर्नर है उनका क्या नाम है? वीपी सिंह बदनौर। क्या नाम है? वीपी सिंह बदनौर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने कोरोना से प्रभावित अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए तीन चरणों की योजना बनाई है? तो इस तीन चरण की योजना को बनाया गया है अमेरिका के द्वारा। किसके द्वारा? अमेरिका के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अभी वायरस से जो सबसे अधिक प्रभावित देश है वो है अमेरिका है और इस देश में मौत का आंकड़ा भी सबसे ज़्यादा है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो संकट आया है अमेरिका देश में, उससे निपटने के लिए अमेरिका ने तीन चरण की योजना बनाई है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है ओपनिंग अप अमेरिका अगेन। क्या नाम है? ओपनिंग अप अमेरिका अगेन। अब ये तीन चरण योजना है क्या? तो जो पहला चरण योजना है उसमें जो भी चीज़ें खोलने का इजाज़त दिया जाएगा उसमें जितने भी लोग इन्वॉल्व होंगे उन सभी को रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करना पड़ेगा। और जो दूसरा चरण है उसमें ज़रूरी ऑफिस को खोलने का इजाज़त दिया जाएगा। और जो तीसरा चरण है और वो लास्ट चरण है उसमें अगर ये दोनों चरण है जो सफल होता है तो छूट का जो दायरा है उसको और बढ़ाया जाएगा। तो इस तीन चरण योजना को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? अमेरिका के द्वारा। और उसका नाम क्या है? ओपनिंग अप अमेरिका अगेन। और अमेरिका के जो भी वर्तमान में राष्ट्रपति हैं उनका क्या नाम है? Donald Trump. नेक्स्ट है, हाल ही में किस आईआईटी ने कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए वार्डबॉट विकसित किया है? तो आईआईटी रोपड़ ने कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए वार्डबॉट विकसित किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा? बी। और वार्डबॉट के माध्यम से जितने भी कोविड नाइन्टीन के मरीज रहेंगे उनको किसी बिना किसी मानव के संपर्क के दवाई और भोजन को सप्लाई किया जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने अपने किसानों के लिए 19 अरब डॉलर के राहत पैकेज की घोषणा की है? तो वो है अमेरिका। कौन है? अमेरिका। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अभी अमेरिका है जो कोरोना वायरस से सबसे अधिक प्रभावित देश है। तो अमेरिका ने अपने किसानों के लिए कितने डॉलर पैकेज का घोषणा किया है? 19 अरब डॉलर। 19 अरब डॉलर के राहत का पैकेज का घोषणा किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में चित्रा जिन लैंप एन नामक डायग्नोस्टिक किट लॉन्च किया गया है? तो इस किट को लॉन्च किया गया है केरल राज्य सरकार के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए।
और ये जो किट है लैंप एन, उसको किस संस्थान के द्वारा लॉन्च किया गया है? वो संस्थान का नाम है श्री चित्रा तिरुनाल आयुर्विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान। केरल ने कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए एक कम कीमत वाली किट को विकसित किया, जिसका क्या नाम है? लैंप इन, जो केवल दो घंटे में कोविड नाइन्टीन का पता लगा सकता है। अब इस किट को लॉन्च किया गया है केरल राज्य सरकार के द्वारा। तो केरल के जो भी वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं उनका क्या नाम है? पिनाराई विजयन। क्या नाम है? पिनाराई विजयन। और जो वर्तमान में अभी केरल के राज्यपाल हैं उनका क्या नाम है? आरिफ मोहम्मद खान। क्या नाम है? आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट है, हाल ही में shuttling to the top the story of PV Sindhu पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं वी कृष्ण स्वामी। क्या नाम है उनका? वी कृष्ण स्वामी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। और ये जो पुस्तक है वो पीवी सिंधु के लाइफ पे बेस्ड है, जिसके लेखक कौन है? वी कृष्ण स्वामी। और पीवी सिंधु हैं जो ओलंपिक में रजत जीतने वाली भारत की पहली महिला हैं। वो एकमात्र महिला खिलाड़ी हैं जिन्होंने ओलंपिक में रजत पदक जीता है। और पीवी सिंधु विश्व की शीर्ष दस सबसे अधिक कमाई वाली महिला एथलीट की सूची में शामिल पहली एकमात्र भारतीय हैं। तो पीवी सिंधु की पुस्तक का क्या नाम है? Shuttling to the top the story of PV Sindhu और इसके लेखक हैं वी कृष्ण स्वामी। नेक्स्ट है, हाल ही में ब्रिटेन सरकार ने किसकी अध्यक्षता में वैक्सीन टास्क फोर्स का गठन किया है? तो इस टास्क फोर्स का गठन किया गया है पैट्रिक वेलेंस के द्वारा। किसके द्वारा? पैट्रिक वेलेंस के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। और ब्रिटेन सरकार ने कोरोना वायरस की वैक्सीन खोजने के लिए इस टास्क फोर्स का गठन किया है और इसके लिए उन्होंने वैक्सीन और इलाज के विकास के लिए 14 मिलियन डॉलर पाउंड का फंड का ऐलान किया है। कितना मिलियन पाउंड का फंड का ऐलान किया है? 14 मिलियन पाउंड। ब्रिटेन के जो भी वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं उनका क्या नाम है? बोरिस जॉनसन। क्या नाम है उनका? Boris Johnson. फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें। इस वीडियो का पीडीएफ का लिंक टेलीग्राम चैनल पर दे दिया गया है, आप इस लिंक को क्लिक करके आज के वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आप इस पेज को फेसबुक और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। नीचे प्लेलिस्ट का दो लिंक दिया गया है, पहले लिंक पे आप क्लिक करके Daily Current Affairs का वीडियो देख सकते हैं और ये मॉर्निंग में चार बजे आता है। और जो दूसरा लिंक है, आप इस लिंक को क्लिक करके Railway GK वन लाइनर का वीडियो देख सकते हैं और ये मॉर्निंग में पाँच बजे आता है। Thanks for watching.